हेलो व्यूअर्स, हम तैयारी कर रहे हैं 10वीं बोर्ड एग्जाम की। तो आज हम तैयारी करेंगे 10वीं सामाजिक विज्ञान में भूगोल विषय के चार चार नंबर के प्रश्नों की तैयारी। भूगोल विषय के हम दो दो नंबर के प्रश्नों की तैयारी के वीडियो पहले ही ला चुके हैं, जो कि चैनल पर लगत आ रहे हैं। यदि आपने नहीं देखे हो तो आप देख लीजिए, चैनल पर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रोज ही डेली वीडियो आने वाले हैं। आपको जिस भी विषय में कठिनाई है उसके बारे में आप बता भी सकते हो कमेंट करके। तो शुरू करते हैं। प्रश्न है, जैव विविधता को प्रभावित करने वाले कोई तीन कारक लिखिए। ठीक है, जैव विविधता को प्रभावित करने वाले कारक। तो यह प्रश्न तीन नंबर में भी आ सकता है और चार नंबर में भी आ सकता है। तो इसका उत्तर हम इस तरह से लिखेंगे। सबसे पहले इसको समझेंगे, समझकर इसको पढ़ेंगे, फिर हमारे लिए लिखना आसान हो जाएगा। तो पहला है वनों के निम्नीकरण। ठीक है, जैव विविधता को प्रभावित करने वाले कारण में है पहला है वनों का निम्नीकरण। वनों के अति कटाव या निम्नीकरण से वन्य जीवन और पौधों के नाश का कारण बनता है। जंगलों के नष्ट होने से वन्य प्राणियों को नेतृत्व, आहार और आवास के संबंध में समस्याएं हो सकती है, जो जैव विविधता को प्रभावित करती है। ठीक है, जैव विविधता को प्रभावित करने वाला पहला कारण है वनों का निम्नीकरण या वनों का कटाव। वन कम हो रहे हैं, जिससे जीव जंतुओं को आवास की समस्या हो रही है और उनके बहुत से जीव तो ऐसे भी हैं जो लुप्त होने लग गए हैं। दूसरा है जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन जैव विविधता को भी प्रभावित करता है। उच्च तापमान, सूखे, बाढ़ और बदलते जलवायु के कारण वन्य प्राणियों और पौधों के प्राकृतिक आवासों में बदलाव हो सकता है। इससे उनकी संख्या में कमी हो सकती है। तो जलवायु परिवर्तन के कारण भी जैव विविधता प्रभावित हो रही है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन होने से कहीं तो तापमान बहुत अधिक बढ़ जाएगा, कहीं बाढ़ आ जाएगी, कहीं तापमान कम हो जाएगा, जिससे कि जो वन्य प्राणी हैं और जो पौधे हैं जो अपने प्राकृतिक आवासों में रहते हैं उसमें बदलाव हो जाएगा, तो वो वहाँ अपनी संख्या को बढ़ा नहीं पाएंगे और उनका, वे समाप्त होने लग जाएंगे। इसके बाद है जंगलों का प्रबंधन और उपयोग। वनों के गलत प्रबंधन और अनुशासनहीन उपयोग के कारण वन्य जीवों के नाश का सामना करना पड़ सकता है। अति वन्य उत्पादन, अवैध वन कटाई और जलवायु परिवर्तन से प्राकृतिक वन्य जीवन का बिगड़ना एक आम समस्या है। तो जंगलों का प्रबंधन भी खराब हो रहा है। जंगलों में पेड़ पौधे काट लिए जाते हैं और जलवायु परिवर्तन से भी जंगलों पे प्रभाव पड़ रहा है, तो इसके कारण भी जैव विविधता प्रभावित हो रही है। इसके बाद अगला जो है प्राकृतिक आपदाएं।
आकस्मिक आपदाएं जैसे भूकंप, बाढ़, जलवायु परिवर्तन के कारण वन्य प्राणियों के नाश को गति देते हैं। इन आपदाओं से प्रभावित होने से कुछ प्रजातियों की संख्या में कमी हो सकती है और जैव विविधता कम हो सकती है। तो जैव विविधता का अर्थ ही होता है जीवों में जो विविधता पाई जाती है वह, और ये प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं? वनों का निम्नीकरण मतलब वनों का कटाव, जलवायु परिवर्तन, जलवायु में जो परिवर्तन हो रहा है वह, जंगलों का प्रबंधन और उपयोग, या फिर यहाँ जंगल जो नष्ट हो रहे हैं उसी के बारे में बात है, और प्राकृतिक आपदाएं आपदाएं जो अचानक से आ जाती है उससे भी जैव विविधता प्रभावित होती है। इसके बाद जो अगला चार नंबर में हम प्रश्न तैयार करेंगे वह है परंपरागत तथा गैर परंपरागत ऊर्जा साधन में अंतर बताइए। परंपरागत तथा गैर परंपरागत ऊर्जा साधन में अंतर बताना है। तो परंपरागत तथा गैर परंपरागत ऊर्जा साधन में अंतर है। परंपरागत साधन में है कोयला, पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, जल शक्ति ऊर्जा के परंपरागत साधन है। ठीक है, कोयला, पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, जल शक्ति ऊर्जा के परंपरागत साधन है। तो यह हम परंपरागत साधन में सबसे पहले लिखेंगे पहला पॉइंट, कोयला, पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, जल शक्ति ऊर्जा के परंपरागत साधन है। इसके बाद है दूसरा, जल विद्युत के अतिरिक्त इन सभी साधनों से प्रदूषण फैलता है। जो ऊर्जा के परंपरागत साधन है इसमें जल शक्ति के अलावा जो दूसरे साधन है इनसे प्रदूषण फैलता है। फिर तीसरा पॉइंट होगा, जल विद्युत को छोड़कर ये साधन अनापूर्ति साधनों की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अनापूर्ति या अनवीनीकृत साधन है, एक बार उपयोग में आ जाएंगे तो फिर उनका बनना बहुत मुश्किल है। इनका एक बार प्रयोग करने के बाद दोबारा प्रयोग करना संभव नहीं है। ठीक है, तो यह परंपरागत साधन है। इसके बाद ऊर्जा के गैर परंपरागत साधन में हम लिखेंगे सौर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा, कूड़े कचरे या गोबर से तैयार ऊर्जा ऊर्जा के गैर परंपरागत साधन है। ये साधन प्रदूषण मुक्त ऊर्जा देते हैं। ये सभी साधन आपूर्ति साधनों की श्रेणी में आते हैं, इनका प्रयोग निरंतर संभव है। तो यह अंतर है परंपरागत साधन और अपरंपरागत या गैर परंपरागत साधन। बहुत आसान है। परंपरागत साधन में हम पहला पॉइंट लिखेंगे कि कोयला, पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, जल शक्ति ऊर्जा के परंपरागत साधन है। इसके बाद दूसरे नंबर पर लिखेंगे जल विद्युत के अतिरिक्त इन सभी साधनों से प्रदूषण फैलता है। फिर तीसरा है जल विद्युत को छोड़कर ये साधन अनापूर्ति साधनों की श्रेणी में आते हैं, इनका एक बार प्रयोग करने के बाद दोबारा प्रयोग करना संभव नहीं है।
गैर परंपरागत साधन में हम लिखेंगे सौर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा, कूड़े कचरे या गोबर से तैयार ऊर्जा ऊर्जा के गैर परंपरागत साधन हैं। फिर ये साधन प्रदूषण मुक्त ऊर्जा देते हैं और ये सभी साधन आपूर्ति साधनों की श्रेणी में आते हैं, इनका प्रयोग निरंतर संभव है। तो इस प्रकार से यह प्रश्न करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके बाद अगला प्रश्न है, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? ठीक है, प्रश्न है, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो इसका उत्तर होगा, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। तो चार भाग कौन कौन से हैं? पहला है सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग, दूसरा है निजी क्षेत्र के उद्योग, तीसरा है संयुक्त क्षेत्र के उद्योग और चौथा है सहकारी उद्योग। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग में यह उद्योग सरकार के नियंत्रण में होते हैं। उदाहरण है Bharat heavy electrical limited B H E L. ठीक है, इसी का शॉर्ट फॉर्म इस, इस प्रकार से लिखते हैं, Bharat heavy heavy electrical limited को ही लिखा जाता है बी एच ई एल। दूसरा है निजी क्षेत्र के उद्योग। इन उद्योगों पर किसी निजी व्यक्ति विशेष का अधिकार होता है, जो कि प्राइवेट बोलते हैं, प्राइवेट उद्योग जो होते हैं, तो किसी निजी व्यक्ति विशेष का अधिकार होता है। उदाहरण है टिस्को, बजाज ऑटो लिमिटेड, ये उसके उदाहरण है। तीसरा है संयुक्त क्षेत्र के उद्योग। यह उद्योग राज्य सरकार तथा निजी क्षेत्र के संयुक्त प्रयास से चलाए जाते हैं। उदाहरण है ऑयल इंडिया लिमिटेड। चौथा है सहकारी उद्योग, जिनका स्वामित्व कच्चे माल की पूर्ति करने वाले उत्पादकों, श्रमिकों या दोनों के हाथों में होता है तथा लाभ तथा हानि का विभाजन आनुपातिक होता है। उदाहरण है महाराष्ट्र में चीनी मिलें तथा केरल के नारियल पर आधारित उद्योग। तो इस प्रकार से स्वामित्व के आधार पर उद्योग चार प्रकार के हैं: सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग, निजी क्षेत्र के उद्योग, संयुक्त क्षेत्र के उद्योग और सहकारी उद्योग। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग पे सरकार का नियंत्रण होता है, इसका उदाहरण है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। निजी क्षेत्र के उद्योग पर किसी निजी व्यक्ति विशेष का अधिकार होता है, उदाहरण है टिस्को और बजाज ऑटो लिमिटेड। संयुक्त क्षेत्र के उद्योग में यह उद्योग राज्य सरकार और निजी क्षेत्र के संयुक्त प्रकार से चलाए जाते हैं, मतलब राज्य सरकार और निजी क्षेत्र दोनों संयुक्त रूप से इनको चलाती है। उदाहरण है ऑयल इंडिया लिमिटेड। और सहकारी उद्योग जिसमें कच्चे माल की आपूर्ति करने वाले उत्पादक, श्रमिक तथा या उत्पादकों और श्रमिकों या दोनों के हाथ में जो उद्योग होते हैं और लाभ हानि का विभाजन भी इसमें अनुपातिक होता है। उदाहरण है महाराष्ट्र में चीनी मिलें तथा केरल केरल के नारियल पर आधारित उद्योग। तो इस प्रकार से हमने चार चार नंबर के तीन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न देख लिए हैं आपके दसवीं सामाजिक विज्ञान में भूगोल विषय के। इसके बाद आगे भी चार चार और तीन तीन नंबर के हम महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।